मस्तिष्क और रीढ़ की परेशानियों से छुटकारा पाने के लिए पश्चिम उत्तर प्रदेश का एक बड़ा नाम डॉक्टर सचिन तोमर, मस्तिष्क व रीढ़ के विशेषज्ञ व सर्जन। फिनिक्स स्पाइन एवं neuro surgery centre, metro plaza के निकट मेरठ मॉल में स्थित, दिल्ली रोड, मेरठ।
राष्ट्रीय लोकदल सुप्रीमो jayantchaudhary ने कहा कि दो हज़ार चौबीस में भाजपा में शामिल होने का न्योता देकर गृह मंत्री अमित शाह ने उनकी तरफ गुगली फेंकी थी, लेकिन वह आउट नहीं हुए। विधानसभा चुनाव में जिन इलाकों में हमारी वोट नहीं थी, वहां किसान आंदोलन का असर साफ नजर आया। वहां गठबंधन जीता है, लेकिन हम वहां नहीं पहुंच पाए जहां पहुंचना चाहिए था। कुछ गलतियां भी हुई हैं, उसमें सुधार लाया जाएगा। रही बात एम एल सी चुनाव की, तो राजनीति में बैठे लोग, प्रशासन के कुछ अफसरों ने नंगा नाच किया है। उनके पास गुंडे हैं, पैसा है, बावजूद इसके वे पीछे हटने वाले नहीं हैं। jayantchaudhary आज मेरठ में मीडिया से वार्ता कर रहे थे। देखिए।
मेरठ आने की कोई वजह नहीं है और मुझे मेरठ आने के लिए कोई वजह भी नहीं चाहिए। ये हमारा घर है। मेरठ ने बहुत अच्छा नतीजा दिया। विधानसभा चुनाव के बाद जो नतीजा है उसके बाद पहली बार मैं मेरठ आया हूँ। कुछ वर्करों से हमने बातचीत करी, गठबंधन के जिम्मेदार लोग यहाँ एक बैठक में मौजूद थे और अभी एम एल सी का चुनाव नौ तारीख को होना है। इसी क्षेत्र से सुनील रोटा हमारे पार्टी के हैं और गठबंधन के प्रत्याशी हैं, हमारे बीच हैं। उनके चुनावी व्यवस्थाओं को भी देखना का मौका मुझे मिला है और मुजफ्फरनगर से सोरम गांव से मैं होकर हमने इस चुनाव को बहुत करीब से अब समझने की एक प्रक्रिया शुरू की है। राजेंद्र शर्मा जी जो मेरे बगल में बैठे हैं, तीन सदस्य समिति हमने समीक्षा करने के लिए बनाई है, उसमें ये भी मौजूद हैं और ये तीनों ही सदस्य सामूहिक तौर पे सभी जिलों में जाएंगे, समाजवादी पार्टी के जिम्मेदार साथियों से बैठेंगे, बात करेंगे, हम अपने जो प्रत्याशी रहे उनसे बातचीत करेंगे, बूथवार नतीजों का आकलन करेंगे और हमने अपने संगठन को भी भंग कर दिया है। आगे संगठन में जिम्मेदारी उन्हीं को मिलेगी जिनके बूथों पे अच्छा प्रदर्शन पार्टी का हुआ, जिन्होंने मेहनत चुनाव में की, ईमानदारी से जिन्होंने गठबंधन का साथ दिया हो, उनको हम वरीयता देंगे और नौजवान और महिलाओं की गिनती अपने संगठन में बढ़ाएंगे। तो ये आज हमने संकल्प लिए हैं। बाकी एम एल सी के चुनाव की क्या व्यवस्थाएं हैं आपने देखा है। एक तरह से राजनीति का, सरकार में बैठे लोगों का और प्रशासन का जो एक नंगा नाच हुआ है, क्रूर व्यवहार कई क्षेत्रों में आपने देखा वो तस्वीरें वायरल हुई। एक एम एल सी हैं, सदन के सदस्य हैं, उनकी अपनी इज्जत है, उस सदन की अपनी गरिमा होती है और एक तरह से ब्रीच ऑफ प्रिविलेज है कि आप उनके कॉलर को पकड़ के खींचा जा रहा है, धक्का मुक्की की जा रही है, उनके हाथ से पर्चे छीने जा रहे हैं, मारपीट हो रही है। वो विरोध कर रहे हैं क्योंकि वो परिसर के अंदर है जहां उन्हें सुरक्षित रहना चाहिए और सुरक्षा के लिए तैनात पुलिसकर्मी वहां मूक दर्शक बने खड़े हैं। उनमें एक में भी हिम्मत नहीं हुई कि आगे आता और अपनी वर्दी, जिस वर्दी को उसने पुलिस वालों ने पहन रखी है, जिन्होंने शपथ ली है, उस वर्दी की रक्षा करने के लिए उन्हें कार्रवाई करनी चाहिए थी ऐसे गुंडों पर जो इस तरह का एक वातावरण बनाना चाह रहे थे, काबिज होना चाह रहे थे। और उसके बाद एक गुंडा तंत्र भी है उनके साथ, पैसा भी है, तो मुकाबला तो कह रहा है।
तो आपका कहना यह है कि दबाव में पर्चे वापस हुए जो भी हुए अब तक।
ऐसा ही हुआ होगा। आप तहकीकात और हम लोग करेंगे, जांच करेंगे क्या कारण थे। अगर चुनाव नहीं लड़ना था तो फिर क्यों आगे उन्होंने आवेदन किया, या उनके पर्चे में कोई कमी रह गई? कमी रही। हमारे लोग बहुत उत्साहित थे, नए लोग भी हमारे साथ आए, यूथ की वोट हमारे साथ आई है। प्रशासन से जुड़े लोग जो रिफॉर्म चाहते हैं, जो अच्छा बदलाव लाना चाहते थे, नौकरी पेशेवर लोग, उन्होंने भी साथ दिया, लेकिन हम वहां तक नहीं पहुंच पाए जहां तक हमें पहुंचना। मेरे क्षेत्र ने अच्छे नतीजे दिए हैं। आप देखें, जहां जिस क्षेत्र में गन्ने की खेती है, जहां गन्ने के किसानों में नाराजगियां थीं, जहां किसान आंदोलन का प्रभाव था, जहां हमारे भाईचारा जिंदाबाद कार्यक्रम का एक प्रभाव बन पाया, वहां हम लोग जीते। लेकिन दायरा बढ़ाने की जरूरत है और भी जो समाज में जो शक्तियां हैं, जो लोग हैं, उन्हें हमें इसमें जोड़ना है। नहीं, मैंने जब हमने गठबंधन किया था तभी ऐलान किया था कि लंबा चलेगा। तो चुनाव तो एक छोटी कड़ी होती है और उन रिश्तों में ये एक बहुत छोटी कड़ी है। लंबा चलकर हम जो करना चाहते हैं देश के लिए, वे तभी संभव होगा जब हम लोग एक दूसरे का सहयोग करते हैं।
चंद्रशेखर को भी साथ लाएंगे।
अब वो राजनीतिक फैसले होते हैं, वो तो समय पे लिए जाएंगे, वो उनका क्या रुख है उनका फैसला है, लेकिन रिश्ता है, एक म्यूचुअल रिस्पेक्ट है और मुद्दों पे हम लोग साथ आने को राजी हैं। हमने बूथवार देखे हैं कुछ विधानसभा क्षेत्र में नतीजे, जहां हमें वोट पहले नहीं मिलती थी, उस क्षेत्र ने किसान आंदोलन में उस क्षेत्र ने सहयोग भी किया और वहां हमारी वोट भी निकली। ये जो हमें वोट मिल रही है छब्बीस लाख आर एल डी को, इसका पूरा श्रेय किसान को और मजदूर को, गरीब को ही जाता है। देखिए, कुछ कमजोरियां हमारी रही होंगी, कुछ हमने गलतियां की होंगी। उम्मीदवार की भी जिम्मेदारी होती है, उम्मीदवार के चयन में भी कमियां रह जाती हैं, तो सुधार करेंगे। अभी तो मैं यही कह सकता हूँ। मैं ये कहूँ कि हम हारे नहीं तो गलत हो जाएगा। हम हारे भी हैं लेकिन हम जीते भी हैं।
इस खबर में फिलहाल इतना ही। आप देखिए First Byte dot T V. नमस्कार।